एरर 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 एरर, गलती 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 गलती। वो एक है ना चीज़, दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल। शायर इस शेर के अंदर दिल जो है ना वो साइंटिस्ट को बोल रहा है, या उस रिसर्चर को बोल रहा है, या उस बंदे को बोल रहा है या बंदी को बोल रहा है जिसने डेटा कलेक्ट किया है, और वो डेटा कलेक्ट करते वक्त दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल। अब उस एक गलती को कैसे सुधारना है वो भी तो शायर को बताना चाहिए ना। शायर ने तो नहीं बताया, लेकिन बहुत ज़्यादा स्टैटिस्टिशियंस ने इस चीज़ को हमारे सामने बताया कि दिल जब गलती कर बैठता है, यानी कि साइंसदान जब गलती कर बैठता है, तो उस गलती को सुधारा कैसे जाता है या उस गलती को मिनिमाइज़ कैसे किया जाता है। ठीक है, वो कहते हैं ना कि सुबह का भूला अगर शाम को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते, उसे कहते हैं भूला ही है, लेकिन उसके दो तीन लगा के कहते हैं चल कोई ना, अगली दफ़ा ना करें। ठीक है, सो देसी फैमिलीज़ के अंदर यही होता है, चप्पल पड़ी होती है बस लग रही है। सो हमने एल्गोरिथम्स की पहले एरर्स देखनी कि गलती कौन सी की है दिल ने, फिर उस गलती को सुधारते हैं। समझ आ गई बात की? तू समझा? नहीं, तू नहीं समझा, कोई मसला नहीं है, मैं समझा देता हूँ। लें जनाब, एरर्स जो हैं हमारे पास कितनी किस्म की होती हैं। सो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखाता हूँ कि types of errors, types of errors, यानी कि जो दिल गलती कर बैठा है वो कितनी किस्म की गलतियां की हैं उसने। ठीक है, सबसे पहली जो गलती है वो आपको भी पता है, टाइप्स ऑफ एरर्स के अंदर random errors होती हैं। Number one, random errors. Number two जो हमारे पास होती है वो होती है सिस्टमैटिक एरर, यानी कि systematic error. ठीक हो गया। random errors क्या होती हैं और systematic errors क्या होती हैं, ये दो किस्म की एरर्स हैं जो बेसिकली आप, अ, ज़्यादातर अपनी जो डिफरेंट किस्म की क्लासेस के अंदर भी सुनते आए होंगे और आज इस क्लास के अंदर भी हम देखेंगे। ठीक है, अब मैं आपको दोनों एरर्स का जो है वो फ़र्क बताने लगा हूँ। random errors पहले समझ लीजिएगा क्या होती हैं। ठीक है, रैंडम एरर एक ऐसी एरर है कि जब भी आप एक काम को दोबारा से करें उसमें कुछ ना कुछ चेंज आ जाए। मिसाल देता हूं आपको, लूडो का दाना, जितनी दफ़ा आप खटखटा के उसे फेंकेंगे आपके हमेशा कोई और ही दाना आएगा, यानी कि छः नहीं आएंगे हर दफ़ा, कभी एक आएगा जिसे पंजाबी में खड्डा भी कहते हैं, काना भी कह देते हैं, कभी दो आएंगे, कभी तीन, कभी चार, कभी पाँच, कभी छः। ठीक है, सो ये जो एक से लेके छः तक आपको दाने आते हैं हर दफ़ा फेंकने से, ये रैंडम है, बिल्कुल रैंडम है, and you can't control it. ठीक है, ऐसी एरर जो हर दफ़ा आप जब किसी एक प्रोसीजर को परफॉर्म करते हैं उसमें बार बार आए। अब इस एरर को किस तरीके से समझा जाता है, मैं आपको मिसाल देता हूँ। आपने अपना वेट किया एक मशीन के साथ, ठीक है, आपका वेट आया सत्तर के जी, जो पहले मैं एग्जाम्पल दे के हटा हूँ। ठीक है, आप उसी मशीन के साथ थोड़ी देर ठहर के वेट करते हैं, आपका वही वेट सत्तर इशारिया दो के जी आ गया, आप डिजिटल मशीन पे कर रहे हैं, ठीक है। फिर आप क्या करते हैं, दोबारा से वेट करते हैं तो सत्तर इशारिया ज़ीरो तीन के जी आ सकता है। सो वो जो चेंज आ रही है थोड़ी सी रैंडम एरर है, जिसको आप राउंड ऑफ करते हैं तो एरर रिमूव हो जाएगी, but the error is there, उसको हम बोलते हैं रैंडम एरर, ठीक है। और यही चीज़ है कि अक्सर औकात आपका तुक्का लग जाए और आप एक अच्छा परफॉर्म कर दें, यानी कि आप लूडो का दाना फेंकते आपको छः आ गए, दूसरी दफ़ा फेंकते फिर छः आ गए, तीसरी दफ़ा फेंकते फिर छः आ गए। अब ये तीन दफ़ा जो आपको छः आए हैं ना, आप इसे रिपीट नहीं कर सकते। क्यों? लूडो का दाना आप फेंक सकते हैं, जो मेन प्रोसीजर है वो आप कर सकते हैं, आपको दाना भी आएगा लेकिन छः नहीं आएंगे। यानी कि एक ऐसी चीज़ जिसका फॉर एग्जांपल आप क्लास के अंदर क्विज देते हैं, क्विज आपका परफॉर्म किया, आपका तुक्का लग गया, आप, आपसे कोई सवाल पूछा गया, आप कहते हैं कि मुझे आता है, आपने आंसर दिया, तुक्का लग गया, वो ठीक हो गया। लेकिन ऑन दी अदर साइड वही दूसरे दिन क्विज में जब क्वेश्चन पूछा जाएगा, हो सकता है आपको ना आए। और अक्सर औकात ऐसा ही होता है कि ऐसी, अ, तरीके से आपको चीज़ें पूछी जा रही होती हैं स्टैट के अंदर जिनकी रैंडमाइजेशन जो है वो ज़रूरी होती है। अब यहाँ पे इसी एक चीज़ को, ट्रिकी क्वेश्चन को जब हम बना के पूछेंगे तो आपका क्विज जो है वो पास नहीं होगा। सो रैंडमाइजेशन यानी कि रैंडम एरर एक ऐसी एरर होती है जो कभी भी कहीं भी अकर कर जाती है, ठीक है, रैंडम एरर, ठीक है। सेकंड आती है आपके पास systematic error. Systematic error ऐसी है, ये वो वाली चीज़ है जो स्केल के अंदर चेंज आ रही है, यानी कि जो मेरे पास वेइंग बैलेंस है ना, वेइंग बैलेंस, उसी के अंदर खराबी है, वो एक किलो बढ़ा के बता रहा है, मेरी कोई गलती नहीं है। मेरी गलती यही है कि जब मैं बार बार करता हूँ सत्तर के जी, सत्तर इशारिया ज़ीरो तीन के जी, सत्तर इशारिया ज़ीरो पाँच के जी आ रहा है, लेकिन जब मैं उस वेइंग बैलेंस से किसी और का वेट करता हूँ तब भी उसमें भी रैंडमाइजेशन हो रही होती है। systematic error ये है कि मेरा ओरिजिनल वेट हो उनहत्तर के जी, लेकिन वेइंग बैलेंस मुझे एक के जी बढ़ा के बताए, और मुझे ही नहीं हर किसी को एक के जी बढ़ा के बताए, यानी कि वो इंस्ट्रूमेंट की खराबी हो, हमारी खराबी ना हो, यानी कि वो स्केल की खराबी हो, वो सिस्टम की खराबी हो, वो किसी इंस्ट्रूमेंट की खराबी हो, वो किसी कैलिब्रेशन की खराबी हो, then that would be called as systematic error, ठीक है। और अगर आपसे क्विज के दौरान एक सवाल पूछा जाता है आपको वो आ जाता है, दैट्स गुड थिंग। अगर आपसे दूसरा पूछा जाता है वो भी आपको आ जाता है, दैट्स नाइस थिंग। लेकिन अगर आउट ऑफ सिलेबस ही क्वेश्चन आ जाए तो आप क्विज परफॉर्म कर पाएंगे? नहीं ना कर पाएंगे, तो वो सिस्टम की एरर है, ठीक है, समझ रहे हैं बात को। अब एक और मिसाल मुझे दें, आ, मुझे बताएं, आप लूडो का दाना फेंकते हैं, लूडो का दाना पे ऊपर से छः, छः की जगह सात नुक्ते लगे हुए हैं, और आप लूडो का दाना फेंकते जाएं कि मुझे छः आएंगे, छः आएंगे, छः आएंगे, नहीं आएंगे, क्योंकि छः की जगह पे सात का नुक्ता लग गया, ठीक है। So these kind of systematic errors जो हैं ये बहुत ज़्यादा हमारा काम ख़राब करती हैं। अब रैंडम एरर और systematic error, इन दोनों के अंदर आपको फ़र्क वाज़ेह हो गया होगा। अब हम इनकी थोड़ी सी एग्जांपल्स देखते हैं कि रैंडम और systematic error हमारे पास किस तरीके से चलती हैं।
ये स्क्रीन आपके पास शेयर हो रही है, मैं माइक थोड़ा सा पास कर लेता हूँ। हम क्योंकि एक रियल वर्ल्ड में रह रहे हैं जहाँ पे हमारे पास देर आर मेनी थिंग्स जिनको हम कंट्रोल नहीं कर पाते, ठीक है। सो इस वजह से हमारे पास डिफरेंट किस्म की एरर्स जो हैं वो आती हैं। रैंडम एरर एक ऐसी एरर होती है जो हमारा चीज़ चीज़ों को रिलायबल नहीं रखती। फॉर एग्जांपल, एक ऐसी एरर जो बहुत बहुत ही माइन्यूट होती है लेकिन वो बार बार आ रही होती है। से फॉर एग्जांपल मेरा जो वेट है, मैंने आपको बताया ये मेरा वेट है जनाब सत्तर के जी, मैंने एक दफ़ा मेजर किया इतना आ गया, दोबारा से मैं सेकंड टाइम मेजर करता हूँ तो ये मेरा आ जाता है seventy point zero five K G, digital weighing balance पे कर रहा हूँ। थर्ड टाइम करता हूँ तो यही मुझे सेवेंटी पॉइंट टू फाइव दे देगा। फोर्थ टाइम करता हूँ तो sixty nine point nine five, five fifth time करता हूँ तो ये मेरे पास सेवेंटी पॉइंट टू थ्री, ये सारे के जी के अंदर है, ठीक है। अब आपको भी पता है कि ये जो मेरे पास बार बार रैंडमाइजेशन हो रही है, यानी कि रैंडम मेरे पास कुछ एरर्स ऐड हो रही हैं, इसी चीज़ को हम रैंडम एरर बोलते हैं, ठीक है। अब सेकंड चीज़ पे चलता हूँ मैं, सिस्टमेटिक एरर क्या है कि मेरा वेट जो मुझे दिखाया जा रहा है सत्तर प्लस माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, यानी कि सत्तर से पाँच ऊपर और पाँच नीचे, पॉइंट फाइव ऊपर या पॉइंट फाइव नीचे, ये मुझे वेट बताया जा रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं वेइंग बैलेंस को चेक करूं, वेइंग बैलेंस क्या कर रहा है, वो बेसिकली एक के जी मुझे ज़्यादा बता रहा है। और मुझे ही नहीं, मैं एक किलो घी वाला जो पैकेट ऊपर रखूं उसका भी ये दो किलो बता रहा है। और मेरे पास जो स्टैंडर्ड वट्टे पड़े हुए हैं के जी के, जो आ, हमारे पास वेइंग होते हैं, वेट्स होते हैं, उनको देखूं तो वो भी मुझे एक किलो का दो किलो बता रहा है। सो ये जो है ये सिस्टमेटिक एरर है, ठीक है, यानी कि सिस्टम के अंदर एरर है ये। अब सिस्टम के अंदर एरर को रिजॉल्व करना आसान है कि नहीं, आप खुद सोचें। मतलब ये कि अगर एक साइंसदान या एक रिसर्चर जानता है कि उसने क्या करना है, ही और she can actually remove the systematic error, but on the other side जो आपकी रैंडम एरर है इसे भी रिमूव करना आसान नहीं होता, ठीक है, दूसरी को रिमूव करना आसान होता है। अब आपको भी पता है जो मुझे मेरा वेइंग बैलेंस जो है डिफरेंट वेट्स बता रहा है, मैं आपको दोबारा से अपनी स्क्रीन पे ले जाता हूँ, यहाँ पे चेक करें, ये जो मुझे वेट्स बता रहा है इसको एक दो तीन चार पाँच दफ़ा मैंने मेजर किया। इस एरर को मिनिमाइज करने का तरीकाकार क्या है, सिंपली आप सभी की एवरेज ले लें, इन सभी का मीन ले लें, ठीक है। सो इसी वजह से आप जब भी किसी चीज़ को मेजर करते हैं आप रेप्लिकेट्स के अंदर मेजर करते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं रेप्लिकेट। रेप्लिकेट क्या है कि मेरा जो वेट है उसको एक दफ़ा मेजर किया, फिर मैंने दूसरी दफ़ा किया थोड़ी देर बाद, फिर तीसरी दफ़ा, फिर चौथी दफ़ा, फिर पांचवी दफ़ा, ठीक है। मैंने पांच दफ़ा एक चीज़ को मेजर किया, उसकी एवरेज लूँगा तो मेरे पास इस एरर के चांसेस कम हो जाएंगे, क्योंकि मैंने सारी की सारी चीज़ों को काउंट करके उनका सेंटर मैंने अपने पास रख लिया। And this is called your removing your random error. और जो हमारे पास systematic error को रिमूव करने का तरीका है, सिंपली आप क्या करें, कैलिब्रेट, कैलिब्रेट कर लें वेट को, कैलिब्रेशन कर लें, ठीक है। ये दो चीज़ें आपके सामने, अ, जो आपको समझ आ गई हैं। अब एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि हमें क्यों केयर करनी चाहिए इन चीज़ों की, क्यों हमें समझना चाहिए कि हमारे जो, अ, systematic error हैं या रैंडम एरर है क्यों इंपॉर्टेंट है। रीज़न जनाब अली सिंपल है, आपका डेटा एक्यूरेट होगा तो आप फ्यूचर प्रेडिक्शन भी एक्यूरेट कर पाएंगे। आपका डेटा एक्यूरेट होगा तो आप अपने बिजनेस को एक्यूरेटली इन्वेस्ट कर पाएंगे उसके अंदर, अगर आपने किसी चीज़ को इम्प्रूव करना है। अगर आपको डेटा ही ख़राब मिले, मिसाल के तौर पे आपके सारे के सारा स्टॉक आपके वेयर हाउस में पड़ा है, ऑन दी अदर साइड आपको सिस्टम ये बता रहा है कि बिक गया है, जैसे वो गवर्नमेंट बिक गई थी ना कि आपका स्टॉक बिक गया है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, यार पैसे कहाँ पे गए, तो आप हलचल मच जाएगी। सो इस वजह से डेटा बड़ा मैटर करता है, इवन एक एक चीज़ मैटर करती है। आपने देखा होगा जो मेडिकल स्टोर के अंदर कोई चीज़ मैनेज कर रहे होते हैं ना, उनके अकाउंट्स भी डिफरेंट किस्म से चलते हैं, यानी कि उनको पता होता है स्टॉक में कितनी दवाइयाँ पड़ी हैं या कितनी नहीं पड़ी। अगर वो एक ज़ीरो आगे लग जाए ना, आपके पास एक दवाई का पैकेट पड़ा है और आगे ज़ीरो लग गया, गलती से किसी ने मेजरमेंट में गलती कर दी, तो वो पूरे का पूरा स्टॉक डिस्टर्ब हो जाता है। आपको ये होता है कि यार मेरे पास तो अच्छी खासी पड़ी हुई है मेडिसिन, लेकिन पीछे होती नहीं है। So these kinds of thing matters a lot. और यही मशीन लर्निंग के अंदर आपका डेटा ही गलत हुआ ना, आगे काम खराब हो जाना है, ठीक है। सो ये जो एरर्स हैं इनको समझना बहुत ज़रूरी है, systematic error और रैंडम एरर, ये दो एरर्स मैंने आपको बता दी हैं, and there are many other errors type, error types जो अब हम देखते हैं।